Welcome friends, आज हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं Death of a partner. इस, ये आता है रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म के अंदर ही। जब कोई पार्टनर मर जाता है तो इसे फर्म का रिकॉन्स्टिट्यूशन करना कहते हैं। और जब फर्म, जब डेथ मतलब पार्टनर मर जाता है तो फर्म तो कंटिन्यू रहता है, लेकिन जो पार्टनरशिप डीड होती है पुरानी वाली वो ख़त्म हो जाती है और फिर नई पार्टनरशिप डीड तैयार की जाती है। तो सेम सेम जैसे हमने पढ़ा था कि जैसे हमने सेम पढ़ा था कि रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर में हमने जो जो चीज़ें सेम पढ़ी थी, तो लगभग इसमें भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं लगभग सेम है। तो इसके अंदर जैसे मेन चीज़ें क्या है कि जैसे पहले आपको क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है, फिर उसका स्ट्रक्चर तैयार करना है कि लेजर बनाना है या जर्नल बनाना है। तो ज़्यादातर जो डेथ वाला चैप्टर होता है इसमें डेथ वाले पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट बनाना पड़ता है और एग्जीक्यूटर अकाउंट बनाना पड़ता है। ठीक है, तो ये चीज़ें तो हमें करनी पड़ती हैं। फिर जैसे हमें गेनिंग रेशियो और न्यू रेशियो इसमें भी निकालना पड़ता है, गुडमैन गुडविल का ट्रीटमेंट भी इसमें करना पड़ता है जो कि आप जानते हैं। ठीक है, रिटायरमेंट में आपने पढ़ चुका है। तो इतनी चीज़ें तो लगभग इसमें सेम रहती हैं। और इसके अंदर भी सेम वैसे ही फ्री रिजर्व वगैरह बांटे जाते हैं, जैसे आपको बताया था फ्री रिजर्व स्पेशल रिजर्व कैसे बांटे जाते हैं। ठीक है, फिक्टिटियस एसेट्स पार्टनर्स के बीच में कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। ठीक है, रिवैल्यूएशन अकाउंट कैसे बनता है, तो ये सब इसमें भी सेम रहती हैं। ठीक है, तो इसमें क्या चीज़ें जो है वो अलग रहती हैं। तो इसमें अलग चीज़ ये रहती है कि पार्टनर की जो डेथ हो जाती है तो रिटायरमेंट तो जैसे कि साल के शुरू में ही लेता था या साल के एंड में ही, लेकिन डेथ वाले चैप्टर में जो पार्टनर होता है उसके साल के बीच में मृत्यु हो जाती है। मान लो ये एक अप्रैल 2022 है और अभी ये साल ख़त्म होना है इकतीस मार्च 2023। ठीक है, तो क्या होता है कि काम करते करते छः महीने, चार महीने, दो महीने बाद या आठ महीने बाद जो पार्टनर होता है वो साल के बीच में ही मतलब एक्सपायर हो जाता है, डेथ कर जाता है। तो जब पार्टनर डेथ कर जाता है तो उसके एग्जीक्यूटर होता है, उसके एग्जीक्यूटर जो होता है वो अपने अपने जो संबंधित पार्टनर है तो उसके वो प्रॉफिट के हिस्से मांगने आता है। तो इसके अंदर सारी चीज़ें माँगता है। वैसे तो उसके वो उसकी कैपिटल मांगेगा, गुडविल मांगेगा, ठीक है, फ्री रिजर्व मांगेगा, सब मांगेगा। लेकिन डेथ केस में एक अलग चीज़ मांगेगा, वो है शेयर ऑफ प्रॉफिट। ठीक है, तो छः महीने का शेयर ऑफ प्रॉफिट मांगेगा। तो वो आप कैसे निकालोगे, तो उसको निकालने के दो मेथड हैं। एक तो मेथड है जैसे कि on the basis of profit, यानी लाभ के आधार पर प्रॉफिट में हिस्सा देना।
तो या फिर यूँ कह देता है कि पिछले साल के प्रॉफिट के आधार पर ही प्रॉफिट दे दिया जाए, और ये बोल दिया जाता है कि एवरेज प्रॉफिट दे दिया जाए पिछले तीन साल चार साल का एवरेज प्रॉफिट में से, एवरेज प्रॉफिट में से हिस्सा दिया जाए। तो जो भी हम एवरेज प्रॉफिट निकाल लेंगे या लास्ट ईयर का प्रॉफिट निकाल लेंगे वो यहाँ लिख लेंगे, फिर उसको गुना कर देंगे जितने महीने वो काम करा। मान लो हमने मान लिया छः महीने काम करा है तो छः महीने के लिए छः बटे बारह लिख देंगे, क्योंकि एक साल में बारह महीने होते हैं। तो छः बटे बारह लिखने से वर्ष का हो जाएगा, तो छः बटे बारह हिस्सा दे देंगे उसका, और उसका शेयर का हिस्सा दे देंगे। तो मान लो वो एक बटे पाँच हिस्से का पार्टनर था तो एक बटा पाँच लिख देंगे। फिर इसको सोल्व कर देंगे, ये जो पैसा आएगा ये पार्टनर्स में, ये पार्टनर्स की एक मतलब जो डिसीज पार्टनर्स है उसकी कैपिटल में क्रेडिट कर दिया जाएगा, ठीक है। एक तो ये तरीका होता है। एक होता है कि on the basis of sale या टर्नओवर, पिछले साल की जो सेल होती है उसके आधार पर दिया जाता है। इसके अंदर तुम्हें प्रीवियस ईयर का प्रॉफिट दिया होगा और प्रीवियस ईयर की सेल दी होगी कि पिछले साल जो है इतना सेल किया और इतना प्रॉफिट कमाया, या सीधा कह देगा कि पिछले साल की सेल का पच्चीस परसेंट प्रॉफिट है तो इस साल करंट ईयर का सेल दे देगा तो उसका पच्चीस परसेंट निकाल लेना, नहीं तो प्रीवियस ईयर बटे में प्रीवियस ईयर का सेल गुना में करंट ईयर लगा के आप ऐसे पूरा प्रॉफिट निकाल लेंगे। और फिर यहाँ पे इसमें टाइम नहीं लिया जाता, ध्यान रखना, ठीक है, क्योंकि ये टाइम के आधार पर ही करंट ईयर का सेल दिया होता है। जैसे छः महीने काम किया तो छः महीने की सेल यहाँ पे दिया होगा तो वो छः महीने की सेल यहाँ पे ले लेना, तो समय से गुना करने की ज़रूरत नहीं है, बस यहाँ पे उसका शेयर से और गुना कर देना तो ये आपका प्रॉफिट आ जाएगा और ये डिसीज पार्टनर से कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। अब दिक्कत आता है कि profit and loss suspense account के नाम से प्रॉफिट बांटा जाए या profit and loss appropriation account के नाम से, तो इसके लिए ना यहाँ पे ध्यान देना पड़ता है। तो ध्यान से सुनेंगे कि इसके यहाँ पे फिर अब ध्यान देना पड़ता है कि एक तो केस ये होता है कि financial statement is not prepare at the time of death. Partner मर गया है तो मरने पर फाइनेंशियल स्टेटमेंट तैयार नहीं किया जा रहा है, यानी अकाउंट क्लोज नहीं किए जा रहे हैं, या क्वेश्चन साइलेंट होता है तो मान लेते हैं कि अकाउंट क्लोज नहीं किए जा रहे हैं, तो उस केस में उस केस में जो रिटायरिंग पार्टनर होता है पर्सन में ये भी देखना पड़ता है कि जो रिटायरिंग पार्टनर्स होते हैं वो do not change their ratio, वो अपना रेशियो नहीं बदल रहे हैं। जैसे ए बी सी पार्टनर है तो सी की मृत्यु हो गई तो ए बी सी का जो रेशियो था पाँच तीन दो, तो इनके बारे में बताया नहीं है कि प्रॉफिट रेशियो चेंज कर रहे हैं। तो प्रॉफिट रेशियो अगर नहीं चेंज कर रहे हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट को भी को भी अभी तैयार मतलब तैयार नहीं कर रहे हैं, तो उस केस में हमें जनरल एंट्री करनी है profit and loss suspense account debit to deceased partners capital account. तो डिसीज पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में ये पैसे को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो प्रॉफिट होने पर ये एंट्री करनी है, ठीक है, और लॉस होने पर इसकी उल्टी एंट्री करनी है deceased partners capital account debit to profit and loss account, ठीक है। प्रॉफिट आने पर profit and loss suspense account खोला जाएगा, और क्योंकि ये क्योंकि ये डेबिट बैलेंस वाला है तो डेबिट बैलेंस वाला है तो इसको बैलेंस शीट में एसेट साइड भी शो किया जाता है, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। और डिसीज पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में इसे क्रेडिट कर दिया जाता है, ठीक है, जमा कर दिया जाता है, ठीक है। तो ये एंट्री कब करनी है? जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट तैयार नहीं किया जा रहा है और पार्टनर जो है अपना प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो चेंज भी नहीं कर रहे हैं, तो ये एंट्री करना है। और अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट तैयार किया जा रहा है तो उस केस में profit and loss appropriation account debit करके to deceased partners capital account वाली एंट्री करनी है, ठीक है। तो इन दोनों में यही अंतर है कि अगर पार्टनर्स जो हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट अगर तैयार नहीं किया जा रहा है तो ये एंट्री करनी है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट मरने की तारीख पे ही तैयार किया जा रहा है नया, तो उस केस में प्रॉफिट मतलब अकाउंट ही बंद हो जाएगा। तो अकाउंट बंद होने पे साल के एंड में हमने पढ़ा है कि profit and loss appropriation account खोला जाता है, ठीक है। तो ये फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप में हमने सीख लिया था। तो profit and loss appropriation account debit to deceased partners capital account की एंट्री की जाती है, ठीक है। क्योंकि साल के एंड में जो भी प्रॉफिट लॉस होता है वो profit and loss appropriation account में चला जाता है, ठीक है। अब इसी में एक दूसरा केस होता है कि when the remaining partner change their ratio. जब क्या होता है कि कोई एबीसी पार्टनर थे, उसमें एक पार्टनर मान लो सी मर जाता है, तो बचे हुए पार्टनर फैसला करते हैं कि फ्यूचर में वो रेशियो चेंज कर लेंगे, तो इस केस में उनका पुराना रेशियो चेंज हो जाता है। तो इस रेशियो में, इस केस में आपको फिर gaining to gaining gaining partners capital account debit करके to deceased partners capital account credit करना होता है, ठीक है। और कभी-कभी क्या होता है कि जैसे हर पार्टनर गेन नहीं करते, उसमें एक आध पार्टनर सेक्रीफाइस भी कर सकता है डेथ केस में, तो to sacrificing partners capital account को भी क्रेडिट कर दिया जाता है, ठीक है। तो जनरल एंट्री बनती है gaining partners capital account debit to deceased partner, लेकिन कभी-कभी गेनिंग रेशियो निकालने में कोई पार्टनर सेक्रीफाइस कर जाता है तो to sacrificing partners capital account भी आ जाता है, ठीक है। और वही अगर accounting year close financial statement जो है वो तैयार नहीं किया जा रहा था तो ये एंट्री करना है, ठीक है। और अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट तैयार किया जा रहा है तो फिर यही रहेगा same entry, profit loss appropriation account debit to deceased partners capital account, ठीक है। तो हम, ये मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। तो बस यही एक केस था जो हमें डेथ केस में ध्यान रखना होता है कि मरने के समय जो पार्टनर्स होते हैं उनका प्रॉफिट का हिस्सा भी निकाल के उन्हें दे दिया जाता है, ठीक है। तो उसको निकालने के लिए ये तरीका होता है और ये जनरल एंट्री होती है। कौन सी जनरल एंट्री कब करनी है इसका ध्यान देना है। इसके अलावा फिर हमें पार्टनर्स की जो डिसीज पार्टनर होता है उसकी कैपिटल अकाउंट बनानी पड़ती है, ठीक है। तो कैपिटल अकाउंट बनाने के लिए पहले आप बैलेंस शीट में उसका बैलेंस देखेंगे तो उसका कैपिटल का क्रेडिट बैलेंस होगा तो वो इस साइड आ जाएगा और डेबिट बैलेंस हुआ तो इस साइड आ जाएगा, ठीक है। ऐसा होता नहीं है, ज़्यादातर पार्टनर्स की क्रेडिट बैलेंस होता है, तो इसीलिए बाय बैलेंस बीडी के नाम से एक पैसा यहाँ आ जाएगा।
फिर बैलेंस शीट में ना तुम्हें कोई करंट अकाउंट दिया होगा लाइबिलिटी साइड में, तो लाइबिलिटी साइड में दिया होगा तो वो भी आपका पैसा पार्टनर्स को देने हैं, तो इसलिए यहाँ आ जाएगा। और ऐसी अगर लाइबिलिटी साइड में कोई लोन लिखा होगा इसी मरने वाले पार्टनर के नाम से, तो वो पैसा भी यहाँ आ जाएगा, क्योंकि ये पैसा हमें उसे लिया था तो आज उसे देना है। इसी तरह अगर बैलेंस शीट में कोई फ्री रिजर्व पड़े हैं, जैसे जनरल रिजर्व पड़ा है, प्रॉफिट और लॉस अकाउंट का क्रेडिट बैलेंस पड़ा है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो है पार्टनर्स में यहाँ पे फ्री रिजर्व को बांट दिया जाएगा, जनरल रिजर्व, ठीक है, ये सब। और अगर जैसे रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना पड़ेगा हमें इसमें भी, तो रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाने के बाद उसका जो प्रॉफिट आएगा तो उसके प्रॉफिट में उसका हिस्सा दिया जाएगा, ध्यान रहे पूरा प्रॉफिट नहीं देना है। और ऐसी जो रिमेनिंग पार्टनर्स है उसके गुडविल का हिस्सा भी देना है, ठीक है। तो गुडविल के लिए जो भी आप जनरल एंट्री करोगे तो वो कर दोगे, जैसे profit and loss suspense account करोगे तो वो दे दोगे, ठीक है। और नहीं तो अगर gaining partners debit to sacrifice वाली एंट्री होगी तो उस अनुसार से गुडविल का पैसा दे दिया जाएगा, ठीक है। आ गया होगा समझ में। फिर ऐसी अगर कोई एक्यूमुलेटेड, ठीक है, यहाँ पे एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट में भी कोई हिस्सा हिस्सा अगर कहेगा तो वो आपको यहाँ दे देना है, ठीक है। और ऐसी अगर बैलेंस शीट में अगर असेट साइड में करंट बैलेंस दिया होगा तो वो डेबिट बैलेंस होता है, तो वो इसको इस साइड लिखा जाएगा। अगर उसने हमारे को असेट साइड में लोन दिया होगा इसी पार्टनर का, तो उस लोन टू पार्टनर्स को यहाँ दे दिया जाएगा। तो ये हमारा असेट्स है, हमें उससे पैसे लेने हैं, तो इसलिए हम यहाँ पर उसको शो करेंगे। रिवैल्यूएशन का लॉस का हिस्सा यहाँ जाएगा, उसका लॉस का शेयर। अगर उसका कोई गुडविल उसको देनी है तो वो दे देंगे, एग्जिस्टिंग गुडविल है तो वो दे देंगे। और अगर एक्यूमुलेटेड लॉस में कोई हिस्सा है फिक्टी, जैसे कोई फिक्टिटियस असेट यानी कूड़ा है, तो उसका हिस्सा दे देंगे उसे। अच्छा, उसने साल के दौरान कोई ड्राइंग की थी और उस पर इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी पर्सन बताया गया है, तो वो भी यहाँ पे वसूल लेंगे। और उसे लॉस बांटा गया था तो प्रॉफिट एंड लॉस सस्पेंस, उसके प्रॉफिट के हिस्से को profit and loss suspense account के लॉस है तो ये यहाँ लिख देंगे। और अगर गेन हो रहा था, प्रॉफिट हो रहा था तो यहाँ लिख देंगे, ठीक है। इसके बाद ये साइड जोड़ के ये साइड घटाने पे आपका डिसीज पार्टनर्स डिसीज पार्टनर्स के एग्जीक्यूटर अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपको जनरल एंट्री भी पूछता है कि जनरल एंट्री बताओ ट्रांसफ़र करने की, तो deceased partners capital account debit to deceased partner executor account में ये पैसा ट्रांसफ़र हो जाता है। अब एग्जीक्यूटर अकाउंट को, अब एग्जीक्यूटर को कुछ पैसे दिए गए हों तो deceased partners capital account debit to bank कर दिया जाता है। और अगर ये पैसे अभी तक नहीं चुकाए गए हैं तो उसको किस्तों में या चुकाने के बारे में बताएगा, तो उसके लिए फिर हमें अकाउंट बनाना पड़ता है, पी के एग्जीक्यूटर अकाउंट बनाना पड़ता है, ठीक है। तो हम एक काल्पनिक उदाहरण से बताते हैं कि कैसे बनाया जाता है एग्जीक्यूटर का अकाउंट।
उसके लिए पहले आपको ये समझना होगा। जैसे मैं मान लेता हूँ कि एक अप्रैल 2021 को कोई साल शुरू हुआ, चार महीने काम करने के बाद कोई पार्टनर मर गया, मान लेते हैं सी मर गया। मरने के समय हमें पता चला कि उसे दो लाख रुपए टोटल देने हैं, तो दो लाख में से एक लाख रुपए हमने कैश दे दिया, बचा एक लाख, और हमने फैसला किया कि जो एक लाख है हम तुम्हें दो वार्षिक किस्तों में देंगे और उस पर इंटरेस्ट टेन परसेंट पर एनम लगेगा। तो अभी एक साल जब बीतेगा तो हमारा अप्रैल कहाँ, एक साल कहाँ ख़त्म होगा, यहाँ इकतीस जुलाई को मरा है तो इकतीस जुलाई को ही एक साल होगा, फिर ऐसे ही अगले फिर इकतीस जुलाई को एक साल होगा। ये अकाउंटिंग क्लोज हो जाती है हमारी आठ महीने में। तो आठ महीने तक तो उसे पैसे नहीं मिला, तो उसे इस पैसे पर जो एक लाख रुपए बाकी है इस पर इसे एक लाख का दस परसेंट यहाँ बोला गया है परसेंट में दस परसेंट और आठ महीने का इंटरेस्ट दे देंगे। फिर यहाँ पे साल का खाता बंद हो जाएगा। फिर यहाँ पे तो अभी पहली किस्त नहीं भरनी, चार महीने बाद फिर एक पहली किस्त भरनी है, तो फिर अभी दोबारा एक लाख पर चार महीने का दस परसेंट इंटरेस्ट निकालेंगे और अब यहाँ पे पहली पेमेंट करने जाएंगे। तो एक लाख का आधा पेमेंट करेंगे जैसे मान लो, तो पचास हज़ार रुपये और प्लस ये आठ महीने का जो इंटरेस्ट आएगा वो भी ऐड कर लेंगे और जो चार महीने का इंटरेस्ट आएगा वो भी ऐड कर लेंगे और फिर पहली पेमेंट इसको टोटल यहाँ करेंगे। तो इसके लिए फिर जनरल एंट्री कैसे करेंगे, तो ये मान लो हमारे पी का मतलब डी का या पी का मान लो एग्जीक्यूटर अकाउंट है, तो मान लो पी मर गया, मान लो कोई भी मर गया, तो उसका एग्जीक्यूटर अकाउंट बन गया। तो पहले तो यहाँ पे ये पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा, तो बाय मान लो सी मरा है तो यहाँ लिख देंगे सी का एग्जीक्यूटर अकाउंट और यहाँ पे बाय सी कैपिटल अकाउंट लिख देंगे। तो मान लो दो लाख रुपए देना था, तो उसमें से एक लाख रुपए तुरंत पेमेंट कर दिया, तो इसी तारीख को जिस तारीख को ये ट्रांसफ़र हुआ है तो उसी तारीख को एक लाख रुपए दे दिया। और फिर अब अब आठ महीने बाद उसका इंटरेस्ट का पैसा यहाँ निकाल लेंगे एक लाख का, ठीक है। तो एक लाख का जो हमने यहाँ देखा था, एक लाख का जो आठ महीने का इंटरेस्ट आएगा उस पैसे को फिर यहाँ लिख देंगे। फिर ये साल क्लोज आएगा तो ये जोड़कर ये घटा देंगे, बैलेंस सी डी आ जाएगा, ये बैलेंस सी डी इधर आके बैलेंस बी डी बन जाएगा। फिर चार महीने का और इंटरेस्ट निकाल लेंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पहली जब किस्त देंगे यहाँ पे फर्स्ट इंस्टॉलमेंट, तो टू बैंक अकाउंट कर देंगे, और जब हम ये पहली किस्त देंगे तो उसमें पचास हज़ार रुपये तो देंगे ही, और साथ में ये आठ महीने का इंटरेस्ट जो आएगा वो जोड़ लेंगे और चार महीने का और जोड़ लेंगे, तो पहली किस्त हो जाएगी। फिर अब फिर फिर ऐसी अगली अकाउंटिंग ईयर चलेगी। अब यहाँ पर फिर ये आठ महीने का इंटरेस्ट निकालेंगे, फिर चार महीने का इंटरेस्ट निकालेंगे, फिर जैसे ही फिर एक साल बीतेगा इकतीस जुलाई दो हज़ार तेईस को, तो यहाँ पर उसे सेकंड इंस्टॉलमेंट पचास हज़ार रुपये और प्लस उसका इंटरेस्ट दे देंगे, ठीक है। तो सेम ऐसे यहाँ पे जो बैलेंस बचेगा वो आठ महीने का जोड़कर और बैलेंस यहाँ पे सी डी लिख देंगे, सी डी, फिर यहाँ पे बी डी, फिर चार महीने का इंटरेस्ट और यहाँ पे पूरी पेमेंट कर देंगे। तो इस तरीके से जो हमारा है एग्जीक्यूटर अकाउंट तैयार हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारा एग्जीक्यूटर अकाउंट बनेगा।
इसके बाद जैसे इसके बाद क्या होता है ना कि कभी-कभी कोई पार्टनर, जैसे कभी-कभी कोई पार्टनर जो होता है, मान लो यहाँ पे तीन महीने चार महीने काम करा तो उसका पेमेंट अभी नहीं किया गया है, उसको बोला गया कि जो पूरे साल के एंड में आपकी पेमेंट की जाएगी, तब तक हमने उसका पैसा रोक रखा है। तो उसका पैसा मान लो हमने जितने महीने के लिए रोक रखा है तो उतने महीने पे जो रोक रखा है तो उसमें हमारे, हमने उसकी कैपिटल का प्रयोग करके प्रॉफिट कमाया है। तो फर्म ने जो भी प्रॉफिट कमाया है उस प्रॉफिट में अब वो जो पार्टनर का एग्जीक्यूटर है वो उसमें हिस्सा मांगेगा, तो उसको हिस्सा देने का तरीका क्या होगा, तो उसे इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 के सेक्शन सैंतीस में बताया है कि उसके बाद दो ऑप्शन रहेगा कि उसका पैसा जब तक हमने रोक रखा है तो उसके बाद दो ऑप्शन है, या तो वो छः, या तो हम उसे जितना पैसा रोक रखा है जितने महीने के लिए उस पर छः परसेंट इंटरेस्ट देंगे बैलेंस अमाउंट पर, यानी जो उसका पैसा बाकी है उस पर छः परसेंट इंटरेस्ट देंगे। और या फिर दूसरा तरीका होगा कि share of profit earn proportionate to his amount outstanding to total capital. Total capital में उसका जितना हिस्सा है उसके हिस्से से हमने जितना प्रॉफिट कमाया है उसके प्रॉफिट में से उसका हिस्सा निकालेंगे। उसके लिए हम ये फॉर्मूला लाएंगे शेयर इन प्रॉफिट निकालने के लिए आउटस्टैंडिंग अमाउंट, उसके कितने पैसे बाकी हैं उसको डिवाइड दे देंगे total capital of remaining partner plus जो ये पार्टनर डेथ कर गया था इसके आउटस्टैंडिंग अमाउंट, दोनों को जोड़ के टोटल से भाग दे देंगे। और गुना में जो हमने इस दौरान प्रॉफिट कमाया था, इस दौरान हमने जो भी यहाँ पे प्रॉफिट कमाया था उस प्रॉफिट को यहाँ से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो उसका जितना पैसा बाकी है वो और उसको तीनों पार्टनर या फिर जितने भी सभी पार्टनर हैं उनको भी टोटल कैपिटल निकाल लेंगे और उसमें उसका प्रॉफिट का हिस्सा गुना करके काट के निकाल लेंगे और ये पैसा फिर पार्टनर्स के कैपिटल में दे देंगे। अब उसके पास दोनों में से कोई एक ऑप्शन होगा, या तो वो इंटरेस्ट चुन लेगा, यानी ये इस वाले से ज़्यादा है तो ये ले लेगा और ये वाला ज़्यादा ये ले लेगा, दोनों में से जो मैक्सिमम है वो चुनेगा, ठीक है। तो ये हमारा इस तरीके का आखिरी इसमें टॉपिक था। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। आप सबका अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद।